लोग बोलते बाबा जी तुम नोजवानों को भरकाते हो तो क्यों नी भरकाऊ नोजवानों को एक बटाओ पूरे देश के इतिहास में आज तक एक भी 50 साल के बुजुर्ग का नाम बताओ जिसको फासी हुई हो हुई क्या एक का नाम बताओ यह दिली में बेट कर चिला रहे हैं बाला साप पे चिलाएंगे नरद मोधी चिलाएंगे इन पर चिलाएंगे संग पी चिलाएंगे यह सांप्रदाइक हैं हमने देश को आजा दिलाई पर मैं चेलेंज करता हूं पूरे देश के और पूरे प्रदेश के शिंदे साब से सोनिया गंदी से लेकर यहां के मु से तून आरे हैं लगिन समस्य है इस गर मों जवाण भाकस ने खाया को नहीं ब क्योंसर नहीं थी प्रॉक्रण नहीं उलना स्वांव आसान आजीयन दोस्तुं पूरे महत्मा गानदी ने कर लेक्ञत नहीं से नहीं से अग्ण जार तक के नोट चला आए लेकिन जिस भगस्टी ने फासी खाई उसके नाम से हमने सोका नोट का चित्र नहीं छापा हमने शिवा जी के नाम से पचास का चित्र नहीं चापा और सामप्रदाइक ता की बात नहीं है ये शियुसना की मंच से खड़े होकर कहना चाता हूं इस बात को अश्फाक उल्ला की कुर्बानी भूलना हम पाएंगे क्योंकि लोग सीजा अरॉप लगाते हैं तुम तो मुसल्मान जी खिलाब हो तुम सामप्रदाइक हो तो मुल्लों ने समझाया था कठ मुल्लों ने अरे अश्फाक क्यों इसके जान देते हो तुम तो मुसल्मान हो तो अश्फाक उल्ला खाने कहा था कुछ आर्जू नहीं है बस आर्जू यहीं है रखने कोई जरासी खाके बतन कफन में कि मर गया अश्फाक उल्ला खा लेकिन ये मुसल्मान के नाम से बोट लेने वालों ने आज तक अश्फाक उल्ला खाके नाम से दस रुपे का नोट नहीं चलाया इस देश की लंकिया जूत मत बोलना पूशना अपनी बच्चियों से क्यों लव जिहात के चक्करें भज जाती हैं लक्षु भाई नहीं बनना चाती जीजा भाई नहीं बनना चाती केट ने केप बनना चाती दीपि का पादू कौन बनना चाती क्यों क्यों क्योंकि जिसने द लोट भगत सिंग के नाम से चलाए या ना चलाए हमारे दिलों में छपना चाहिए या नहीं कितने लोग तैयार हैं तैयारो एक बात क्यों आप लोग जानी रहें वापस यार मैं चक्कर हूं 25 परसेंट निकल जाओं निकलोंगे क्या अच्छा सुनों देखो एक वाउत हूं जब भगत सिंग को फासी दी जा रही थी मैं शब्द बोल रहा हूं मैं जब बोलता हूं मंच से कारण समझ देना मेरी जितनी प्रदर्शनियाद सब विदेशों में लगती है राजु निवल जी से बात चल रही थी बाबा जी आपकी प्रदर्शन लगा है तो मैंने का मेर महत्मा गांदी ने लाड इजिन से बातचित की थी समझोता हुआ था तो लोगों ने का था महत्मा जी भगत सिंग ने किसी की जान नहीं दिये संसब्भवन के कोने में बं फेका है किसी व्यक्ति पर नहीं फेका आप भगत सिंग की माफी के लिए बात करो शर्त रखो भग आतंकवादी थे तो मेढ भी आतंकवादी हूं जाये तो अफवसी आतंकवादी दिखाई तो बोलो देश के नाम पर आतंकवादी बनना चाहते हो अभी तक लोग मजब के नाम पर आतंकवादी बने जातियों के नाम पर आतंकवादी बने हलाकि आतंग का मतल io कि नीकि बंब लेकर निकल घाना मारो steal किस को मारो गया देश भासी को मारो गया लीकिन कम से कम और किसी को मारो मत मारो अपने स्वार्थ को मार लेना जभ कभी वोट देने जाओ तो जाती देगकर वोट मत देना